Hello student, welcome to our channel C S engineering Gyan. आज के ट्यूटोरियल में हम लोग देखेंगे difference between primary memory and secondary memory. इससे पहले ट्यूटोरियल में हमने देखा था फंक्शन ऑफ operating system क्या होते हैं, कौन कौन से आपके फंक्शन हैं, कौन से इंपॉर्टेंट फंक्शन है। तो आज हम लोग देखने वाले हैं difference between primary memory and secondary memory. इससे पहले के ट्यूटोरियल में आप देखेंगे हमने वहां पर डेफिनेशन इनकी देखी थी कि primary memory होता कौन है, कितनी आपकी primary memory होती है, कौन कौन सी primary memory होती है, secondary memory क्या होती है, कौन कौन सी secondary memory होती है, ये हम इससे पहले की वीडियो में देख चुके हैं। आज हम केवल डिफरेंस देखेंगे कि दोनों में डिफरेंस क्या होता है। तो पहले अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो primary memory of a computer is the main memory that is utilized to store data temporary. आपका जो भी डेटा होता है वो टेम्परेली यूटिलाइज होता है और टेम्परेली आपका क्या होता है, primary memory के अंदर यूज होता है। टेम्परेरी मतलब कुछ टाइम के लिए होगा, जैसे आप लॉग आउट करते हैं यानी सिस्टम को ऑफ करते हैं तो डेटा भी आपका रिमूव हो जाता है, दोबारा से आपका री स्टोर होता है जब आप दोबारा से सिस्टम को ऑन करते हैं। Secondary memory defined to additional storage devices that are utilized to store data permanently. इसमें जो डेटा होता है आपका वो परमानेंटली स्टोर होता है, इसका डेटा आपका रिमूव नहीं होता है। अगर मान लीजिए आपका सिस्टम ऑफ हो गया है तो इसका डेटा रिमूव आपका नहीं होता है, वो परमानेंटली स्टोर होता है। जबकि primary memory में जो डेटा होता है वो टेम्परेरीली स्टोर होता है, कुछ टाइम के लिए स्टोर होगा, फिर आपका वो आ, क्या होता है, रिमूव हो जाता है, दोबारा से रिस्टोर होता है। दूसरा हम लोग बोल सकते हैं it is directly access by the processor. C P U जो डायरेक्टली एक्सेस करता है वो किसको करता है, हमारा primary memory को करता है। डायरेक्टली एक्सेस करने का मतलब क्या है, आप देखिए यहाँ पर आपका सी पी यू है, यहाँ पर होती है आपकी primary memory और यहाँ होती है आपकी secondary memory. तो यहाँ पर आपका कैश मेमोरी भी होता है, कैचे मेमोरी होती है, इसके थ्रू आप डायरेक्ट इसको एक्सेस कर सकते हैं या डायरेक्ट आप यहाँ से primary memory से डेटा एक्सेस कर सकते हैं। secondary memory को डायरेक्टली आप प्रोसेसर जो है एक्सेस नहीं करता है, वो क्या करेगा, secondary memory से डेटा पहले primary memory में आएगा, then primary memory से वो आपका प्रोसेसर के पास जो है वो डेटा आता है। यानी यहाँ पर बोला है it is directly access by processor, C P U directly इसको एक्सेस कर सकता है। It is not directly access by processor, processor directly इसको एक्सेस नहीं करता, इसका डेटा पहले primary memory के पास आएगा, फिर उसके बाद आपका वो क्या होगा, एक्सेस होगा। नेक्स्ट पॉइंट है it is both volatile and non volatile memory. Volatile का मतलब होता है जिस समय आपका स्विच ऑफ होगा तो इसका डेटा रिमूव हो जाता है। नॉन वोलेटाइल का मतलब है प्रॉपर परमानेंट रहता है आपका डेटा। वोलेटाइल में आपका रैम होती है एंड नॉन वोलेटाइल में आपका रोम हो सकता है। तो ये दोनों पे काम करता है आपका वोलेटाइल एंड नॉन वोलेटाइल पे, जबकि आपकी जो secondary memory होती है वो आपकी होती है नॉन वोलेटाइल इन नेचर होती है। नॉन वोलेटाइल का मतलब होता है इसका डेटा आपका परमानेंटली रहता है, आपका रिमूव ये नहीं होगा डेटा।
Primary memory is also known as the main memory और इंटरनल मेमोरी। Primary memory को मेन मेमोरी बोलते हैं, सिस्टम की जो मेन मेमोरी होती है वो primary memory होती है, या हम लोग इसको बोलते हैं internal memory of system. System की जो इंटरनल मेमोरी होती है उसको हम primary memory बोलते हैं। जबकि secondary memory is also known as external memory और ऑक्सिलरी मेमोरी। ये एक्सटर्नल होता है आपका, जब आपकी primary memory फुल हो जाती है तो हम लोग इसको यूज करते हैं। ऑक्सिलरी मेमोरी इसको बोल सकते हैं, एक्सटर्नल मेमोरी इसको बोल सकते हैं, और secondary memory तो इसका नाम होता ही है आपका। Primary memory has limited storage capacity. इसकी जो कैपेसिटी होती है स्टोर करने की वो लिमिटेड रहती है, मतलब कुछ ही रहेगा आपका जी बी या टी बी में रहेगा। जबकि secondary memory आपका जो होता है बल्क अमाउंट ऑफ डेटा आपका स्टोर करता है। ये पेटाबाइट, एक्साबाइट, इसमें डेटा आपका स्टोर होगा। उसको अगर एक्सेस करना है तो आप एक्सटर्नली डिवाइस को लगा के स्टोर कर सकते हैं उसके अंदर डेटा। तो secondary memory can store bulk amount of data in single unit. एक सिंगल यूनिट के अंदर आप bulk amount of data store कर सकते हैं secondary memory के अंदर। अब primary memory semiconductor chip are use to store information. Primary memory में जो डेटा स्टोर होता है वो सेमीकंडक्टर चिप के अंदर स्टोर होता है, जबकि secondary memory में मैग्नेटिक डिस्क होते हैं आपके, ऑप्टिकल डिस्क होती हैं, जिसके थ्रू आपका डेटा जो होता है वो स्टोर रहता है। इसमें सेमीकंडक्टर यूज होते हैं, इसमें आपके मैग्नेटिक डिस्क, ऑप्टिकल डिस्क होता है आपका डेटा स्टोर करने के लिए। Data operated and store in uniform manner. जो भी डेटा आपका ऑपरेट होगा या आपका स्टोर होगा एक यूनिफॉर्म मैनर में स्टोर होगा, यानी एक प्रॉपर वे में आपका स्टोर होता है। Data store in not uniform in secondary. Secondary memory में आपका यूनिफॉर्म मैनर में नहीं होगा। primary memory यूनिफॉर्म मैनर में इसलिए स्टोर होता है क्योंकि स्टोरेज कैपेसिटी बहुत कम होता है। एक सीक्वेंशियल ऑर्डर में आप डेटा को क्या करेंगे, स्टोर करेंगे, एक्सेस करना है वो भी आपका ईजी हो जाता है primary memory में। जबकि secondary memory में आपका डेटा जो होता है यूनिफॉर्म मैनर में नहीं होता है क्योंकि आपके पास लार्ज स्टोरेज है, कहीं भी आप उसको स्टोर कर सकते हैं। एग्जाम्पल की हम लोग बात करते हैं तो primary memory के एग्जाम्पल जो है रैम है, रोम है आपका, random access memory, read only memory, cache memory, P ROM है, ई पी रोम है, रजिस्टर है, ये सब क्या है आपके, ये आपके primary memory काउंट करते हैं। अगर secondary memory की हम लोग बात करते हैं तो मैग्नेटिक टेप है आपका, ऑप्टिकल डिस्क है, फ्लॉपी डिस्क है, सी डी है, डी वी डी है, पंच कार्ड है, फ्लैश मेमोरी है, पेन ड्राइव है, ये सब क्या है आपके सेकेंडरी स्टोरेज, हार्ड डिस्क है, ये सब क्या है आपके सेकेंडरी स्टोरेज है या secondary memory है, जिसमें डेटा आपका क्या होता है, ऑक्सिलरी स्टोर होता है। सेकेंडरी अगर आपको आपका primary memory फुल हो जाता है तब हम secondary memory में डेटा स्टोर करते हैं। तो ये डिफरेंट आपके क्या है, डिफरेंस है between primary memory and secondary memory के बीच में। तो ये आपके डिफरेंस थे primary memory and secondary memory के बीच में। Primary memory and secondary memory के बीच में हमने डिफरेंस देखा है। नेक्स्ट ट्यूटोरियल में हम लोग देखेंगे difference between structure and unstructured data. Structure data और अनस्ट्रक्चर्ड डेटा में डिफरेंस क्या होता है वो हम लोग देखेंगे नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। Thank you student.